Video is for education purpose only. Please consult your financial consultant before trading any investment. We are not responsible for any profit or loss incurred by the channel and the video.
Hello friends, welcome to AimTrading. आज हम Maruti शेयर के बारे में डिस्कस करेंगे क्योंकि आज इसका रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है। तो इस शेयर के लिए थोड़ी बैड न्यूज़ है क्योंकि इसका प्रॉफिट डिक्लाइन हुआ है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे point nine three percent decline हुआ है प्रॉफिट। एंड हम अगर हम quarter on quarter net profit की बात करें तो forty seven point eight two percent का डिक्लाइन हुआ है, जो कंसिडरेबली लो है। ठीक है, बहुत ज़्यादा इनका प्रॉफिट गिरा है। तो हम इस शेयर पे ईगल आई बना के रखेंगे और जब इसका बाइंग प्राइस आएगा तो हम इस पे बाय करके चलेंगे। तो हम इसका बाइंग प्राइस इस वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। तो जिन्होंने अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, क्योंकि हम इस, इस चैनल पे नए नए Stocks और अच्छे क्वालिटी Stocks लेके आते रहते हैं। तो देखिए इसका अर्निंग पर शेयर ईपीएस जो है डिक्रीज पैंतीस साढ़े चौंतीस रुपये आ गया है छियासठ रुपये से, जो लगभग फिफ्टी परसेंट कम हो चुका है। और आज की ट्रेडिंग सेशन में ये आठ हज़ार बावन रुपये पे क्लोज हुआ है। तो चलिए हम इसका बाइंग लेवल डिस्कस कर लेते हैं जहाँ पे हमें इसको बाय करके चलना है, क्योंकि इस रिजल्ट के बाद इसमें इसका थोड़ा बेकार आया है इस क्वार्टर। तो इसमें करेक्शन मुझे जहाँ तक लग रहा है कि करेक्शन आएगी, तो हम इसका बाइंग लेवल डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, क्योंकि ये अच्छा शेयर है तो हम इसको बाय करके चलेंगे, क्योंकि ऑटो सेक्टर का शेयर है और अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी आ रहा है ये, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडिया का फ्यूचर है, तो इसमें फिर से ग्रोथ तो पक्की है, तो हम इसको बाय करके चलेंगे। ठीक है, हम बाइंग लेवल डिस्कस कर लेते हैं। चलो तो चलिए हमने Maruti Suzuki का हमने चार्ट खोल लिया है अब। तो इस चार्ट में हम बाइंग लेवल डिस्कस करेंगे। तो अब जब करेक्शन आएगी तो हम इसका फर्स्ट बाय करके चलेंगे बहत्तर सौ पे, सेकंड बाय करके अगर और गिरता है तो हम सात हज़ार रुपये पे बाय करके चलेंगे इसको। और टारगेट होगा हमारा, फर्स्ट टारगेट होगा हमारा अठहत्तर सौ का, सेकंड टारगेट होगा एट थाउजेंड का, एंड फाइनल टारगेट हम लेके चलेंगे एट्टी थ्री हंड्रेड का। लेकिन अभी ये एटी सिक्स हंड्रेड चल रहा है, बट इस रिजल्ट के बाद इसमें करेक्शन मुझे लगता है कि होगी। तो हम इसको इसका तिहत्तर सौ के लेवल का आने का वेट करेंगे, उसके बाद हम इसमें पोजीशन बनाएंगे। ठीक है, और टारगेट हम लेके चलेंगे तिरासी दो सौ रुपये तक का फाइनल टारगेट। और हम स्टॉप लॉस भी लेके चलेंगे। ठीक है, इसमें स्टॉप लॉस लेके चलेंगे हम तिरसठ सौ रुपये का स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। ठीक है, तो तिरसठ सौ रुपये से नीचे जाते ही हम इस शेयर को लॉस बुक करके चलेंगे। So thank you, thank you for watching my video. Please share and subscribe my channel.